लगता है बॉलिवट के भाईजान फुल्मान खान की ट्यूब लाइट दस दिन बाद ही सही लेकिन जली सरूर। और ये तो हम नहीं कह रहें बल्कि ये तो फिल्म की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन्स ही बया कर रहे हैं। अगर ट्यूब लाइट की कलेक्शन्स की बात करें तो फिल्म बन गई साल 2017 की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई वाली फिल्म। जी हाँ 5500 स्क्रीन पर रिलीस कबीर खान की फिल्म पहुच गई है 204 करोड की आकरे के पार। और अगर फिल्म के इंधियन मार्केट की बात करें तो फिल्म ने कमाई है 117.40 क्रोर्स और आगे निकल गई है वरुन धवन आलिया भद की फिल्म पदरिनाथ की दुलहनिया और अक्षाई कुमार की जॉली लल्लपी 2 से। पर लगता है इसके बावजूद भी फिल्म नहीं बीट कर पाएगी किंग खान स्टारर रईस को जिसने किये है 281.4 क्रोर का बिजनेस। देंगे की भाई की किस्मत फिर पलते और पहले की तरह उनकी फिल्म्स बॉक्स ओफिस पर धमाकिदार बिजनेस करें। तो क्या ट्यूब लाइट पीट कर पाएगी बाहु बली टू रईस या काविल का इंदियन बॉक्स ओफिस बिसनेस। शेर करें अपने व्यूस नीचे कमेंट सेक्शन में।